Hello everyone, a very good evening to all of you. Am I audible and visible? Good evening everyone, कैसे हैं बेटा आप सभी? हाँ जी, एक बारी फटाफट से सारे बच्चे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दो कि कैसे हो, मेरी आवाज़ आ रही है, मैं दिखाई दे रही हूँ, सारी चीज़ें प्रॉपर हैं। Good evening everyone, good evening, good evening, good evening. So जैसे कि आपको पता है बेटा, फाइनल एग्जाम रिवीजन सीरीज हमारा चालू है, राइट, जिसके अंतर्गत हम लोग सारे चैप्टर्स का रिवीजन कर रहे हैं। तो एक बारी फटाफट से आप सभी बच्चे क्लास को लाइक और शेयर कर दो विद योर फ्रेंड्स, ताकि वो लोग भी आ जाएं। अब ये जो हमारी सीरीज़ है फाइनल एग्जाम रिवीजन सीरीज़, आपको पता है कि मैंने class 11th का एक एक चैप्टर आपको करा रखा है, है ना। पूरी प्लेलिस्ट रेडी है आपके एग्जाम्स के लिए, और वो प्लेलिस्ट का लिंक आपको मेरी हर क्लास के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे कि इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। अभी हम लोग इस सीरीज़ के अंतर्गत आपके जो चैप्टर्स हैं उन्हें दोबारा से एक बारी रिवाइज कर रहे हैं अच्छे से, राइट, ताकि बिल्कुल भी मार्क्स कटने की गुंजाइश ना बचे। इसी के साथ साथ आपके जितने भी question answers हैं मैं आपको टेलीग्राम पे दे चुकी हूँ। सो टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, पहले नंबर पर आप बच्चे उसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। कल एग्जाम है, ऑल द बेस्ट। एक बार यार फटाफट से सारे बच्चे आ जाओ और प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर कर दो विद योर फ्रेंड्स। बेटा जो ऐसे ही है, जो अब ठीक हो जाए बस यही है। Let's just keep praying for जो कि जो फटाफट से बहुत जल्दी ठीक हो जाए, और जैसी वो ठीक होगी मैं ज़रूर आप सबसे मिलवाऊंगी उसको, बट अभी वो ठीक नहीं है तो अभी इसलिए वो ऑन कैमरा थोड़ा अवॉइड ही कर रही हूँ, है ना। सो जो बस ठीक हो जाए फटाफट से तो फिर आप सभी से मैं मिलवाऊंगी, ठीक है। चलो तो फटाफट से एक बार ही आ जाओ यार जल्दी जल्दी से, और कमेंट सेक्शन में स्पैम कर दो फायर इमोजी ताकि थोड़ा सा अच्छा फील हो मेरे को, ठीक है। एंड फिर हम शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास को। आज की क्लास में हम a photograph poem को रिवाइज करने वाले हैं। इसका रिवीजन बेटा हम लोग करने वाले हैं, और रिवीजन में खाली ऐसा नहीं है कि मैं आपको समरी समरी बता दूंगी, नहीं, भले ही रिवीजन क्यों ना हो बट हम करेंगे अच्छे से ही। मैं आपको एक एक लाइन इसकी दोबारा से समझाने वाली हूँ सो that आपका रिवीजन हो जाए। अगर हमें कोई भी चीज़ आती है और अगर हम उसका बार बार रिवीजन करते हैं ना, तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है और पेपर में वो नंबर ज़्यादा खिंचवा के लाती है, ठीक है।
चलिए, सो आई होप कि सारे ही बच्चे तैयार हैं, सारे ही बच्चे रेडी हैं। तो शुरू करते हैं बेटा हम हमारी आज की प्यारी सी क्लास को। A photograph poem हम लोग कवर करने वाले हैं। चलो सो लेट्स स्टार्ट। अच्छा, सबसे पहले ना आपको पोम के अंदर जो भी हमारे पोएट पोएटेस हैं उनका नाम याद रखना है। अब इसमें हमारी एक पोएटेस है, बहुत ही खूबसूरत सी ये पोम है, ठीक है। अच्छा, फायर इमोजी नहीं मिलती, कोई नहीं, तो जो इमोजी तुम्हें मिले तुम वही भेज दो। <laughs> चलो, सो बहुत ही प्यारी सी ये हमारी कविता है। आपको सबसे पहले याद रखना है बेटा पोएटेस का नाम। सो, ये जो पोम है photograph, ये किसने लिखी है? शिर्ली टॉलसन, ठीक है, ये आपको याद रखना है, नंबर वन। नंबर टू, आपको याद रखना है कि इस पूरी की पूरी पोम के अंदर जो हमारी पोएटेस हैं वो याद कर रही हैं क्या? अपनी मम्मी को, और हमें बता रही हैं उनकी मम्मा के साथ जितनी भी उनकी मेमोरीज है, ठीक है। तो राइट नाउ जो पोएट की मम्मा है, जो पोएटेस की मम्मा है, वो उनके साथ नहीं है, she is no more. But यहाँ पर हमारी पोएटेस हमें उनकी फेवरेट मेमोरीज के बारे में बता रही हैं, ठीक है। While looking at a childhood photograph when her mother was 12 year old. तो जब उनकी मम्मी 12 साल के आसपास की थी ना, तब उनकी मम्मा एक, अ, बीच हॉलीडे, यू नो सी हॉलीडे पे गई थी, समुद्र के पास एक फोटो खिंचवाई थी। तो यहाँ पर उसी फोटो का जिक्र हो रहा है, ठीक है। तो पोएटेस बता रही है कि भाई किस तरीके से ये फोटो मेरी माँ की है और ये जब वो बीच हॉलीडे पे गई थी तब की फोटो है और इससे मेरी मम्मी बड़ी खुश हुआ करती थी। तो ये सारी चीज़ें वो हमें यहाँ पर शेयर कर रही हैं, ठीक है। तो अब ये फोटो भी तब ली गई थी जब उसकी मम्मा 12 साल की थी, यानी कि उसकी मम्मी के बचपन की। और आज जब पोइटेस हमसे बात कर रही है ना, तो भी बोल रही है कि उनकी मम्मा को मरे हुए भी 12 साल हो गए हैं, ठीक है। और वो अपना जो दर्द है ना, अपनी मम्मा के जाने का जो दर्द है, उसको एक्सप्रेस नहीं कर सकती, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी बातें हमारी पोम में हो रही हैं। चलो सो शुरू करते हैं। क्या हम रेडी हैं? Can I get a solid yes ma'am in the comment section? अगर हम सब बच्चे रेडी हैं और जितने बच्चे क्लास में आ गए क्या वो क्लास को लाइक और शेयर कर सकते हैं? Can I get a solid yes ma'am in the comment section? हाँ जी मैम, मैंने यह photograph का central idea लिखा था, आपसे ही डिट्टो याद करके फुल नंबर मिल गए। वेरी गुड काजल गुप्ता, बहुत बढ़िया। चलो अच्छी बात है अगर पूरे नंबर लाई हो तो।
बाकी बच्चे भी टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर उनको central idea और बाकी के जो आपके question answers हैं, नोट्स हैं, वो सब आपको टेलीग्राम पे मिलता है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। हाँ बेटा करा दूंगी, प्रेम प्रकाश करा दूंगी। चलो लिखा है, अब ध्यान से सुनिएगा, ठीक है बेटा, ध्यान से सुनना। The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. Paddling क्या होता है? To walk in shallow water. Shallow मतलब वो वाला पानी जो ज्यादा डीप नहीं है, जो ज्यादा गहरा नहीं है, ठीक है। तो वहां पर होता है ना कि जब भी हम समुद्र के आसपास होते हैं, हम पानी में वॉक करने लगते हैं, तो उसको बोलते हैं। So the cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hand and she the big girl some 12 years or so. यहाँ पे कार्डबोर्ड क्या है? ये वाली फोटो जो आप देख रहे हो। अगर आपने पहले के ज़माने की फोटोज़ देखी है, जैसे जब मैं मेरी दादी वा-, वगैरह के घर जाती थी तो वहाँ पर फोटोज़ रखी होती थी मेरे मम्मी पापा की शादी की, तो वो ना लकड़ी का होता था, जिसपे आजकल तो फोटो फ्रेम कांच वगैरह के भी आ गए हैं ना, तो पहले वो कार्डबोर्ड का होता था, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर ये बोला गया है, ठीक है। लेट्स सी कि यहाँ पर चार लाइंस में पहले क्या बात हो रही है। अब पहले ना सारे बच्चे प्लीज पढ़ लो, ठीक है, फिर आपके जो भी क्वेश्चंस हैं ना, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, मैं क्लास के एंड होने में पाँच मिनट पहले सुन लूंगी, बट अभी आप अगर बीच-बीच में बेटा बोलोगे ना, फिर क्लास ना पूरा डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो अभी के लिए पढ़ लो, ठीक है। तो इन लाइंस में क्या हो रहा है, जो हमारी पोइटेस है ना, वो एक बड़ी सी ओल्ड फोटो को, बड़ी पुरानी फोटो को देख रही है। अब कभी-कभी होता है ना, हम भी पुरानी फोटोज लेकर बैठ जाते हैं, जैसे मेरा ये कि मैं बचपन की फोटो लेके बैठ जाती हूँ अपनी, अरे मैं इतनी क्यूट थी <laughs> ठीक है, तो हम भी अपनी पुरानी फोटोज लेकर बैठ जाते हैं। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, जो पोइटेस है वो अपनी ओल्ड फोटो को, जो उनकी मम्मा की ओल्ड फोटो है, वो देख रही हैं। कार्डबोर्ड से वो बनी हुई है। पिक्चर में बोला गया है कि तीन लड़कियां हैं, देयर आर थ्री गर्ल्स, जो कि क्या कर रही हैं, बीच पर एक दूसरे का हाथ पकड़ के चल रही हैं। कुछ इस तरीके से आप लोग इमेजिन कर सकते हो, ठीक है, कि इस तरीके से एक दूसरे का हाथ पकड़ के तीन लड़कियां चल रही हैं फोटो के अंदर। जो लड़की बीच में है वो सबसे लंबी है, सबसे बड़ी है, और बाकी दो लड़कियां उससे छोटी हैं। यानी कि ये जो बीच वाली लड़की है ना, ये हाइट में भी सबसे बड़ी है, उम्र में भी बड़ी है, और ये जो साइड साइड में दो लड़कियां हैं ना, ये छोटी हैं उम्र में, ठीक है, यंगर है। The girl in the middle is the poet's mother. और यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, ये जो बीच वाली लड़की है ना, यही मदर है, यानी कि यही पोएटेस की मदर है, यही शर्ली की मदर है।
ठीक है, तो वो अपनी मम्मी की फोटो देख रही है। अब आगे क्या लिखा है, इस फोटो में उसकी मम्मी की उम्र 12 साल के लमसम है, यानी कि जब ये पिक्चर ली गई थी तब उसकी मम्मी 12 साल की थी, 12 साल के आसपास की उनकी उम्र यहाँ पर बताई गई है। ठीक है, तो आप यहाँ पे लाइन बाय लाइन भी बेटा देख सकते हो, लिखा है कि भाई कार्डबोर्ड मतलब वो पिक्चर देख रही है, ठीक है, एक फोटो देख रही है, उसमें क्या है, दो गर्ल कजिन्स जो हैं वो साइड में खड़े हुए, यानी कि उसकी मम्मी है और मम्मी के आसपास उनकी दो कजिन्स हैं, दो बहनें हैं। ठीक है, जो कहाँ गए हैं, पैडलिंग मतलब समुद्र के पास गए हैं, वॉक कर रहे हैं उसमें। दोनों ने ही मेरी मम्मी का हाथ पकड़ रखा है और मेरी मम्मी सबसे बड़ी है, बीच में खड़ी है, उनकी उम्र कुछ 12 साल के आसपास है। तो आई होप कि इतना सबको समझ में आ गया, राइट? Is that clear? अब आगे देखो क्या लिखा है। All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. A sweet face, my mother's, that was before was born, and the sea which appears to have changed less washed their terribly transient feet. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है और इससे क्वेश्चन भी आते हैं। अगर आपके हाफ ईयरली हो गए हैं तो आपने खुद ने देखा होगा कि इस वाली लाइन से कितने सारे क्वेश्चन आते हैं। मैं पूरी श्योर हूँ कि अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन आया तो टेरिबली ट्रांजिएंट किसी ना किसी के पेपर में ज़रूर आया होगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे ना स्टिल का क्या मतलब है, बिल्कुल ऐसे खड़े रहना। जब हम लोग फोटो खिंचवाते हैं क्या करते हैं, पोज करते हैं, एक ही जगह खड़े रहते हैं ना, कुछ लोग यूं खिंचवाते हैं, कुछ यूं खिंचवाते हैं, कुछ कैसे खिंचवाते हैं, तो एक जगह खड़े रहते हैं, स्टिल रहते हैं एकदम। यहाँ पे स्माइल थ्रू देयर हेयर का क्या मतलब है, स्माइल थ्रू देयर हेयर। अगर आप समुद्र के आसपास गए हो, आपने देखा होगा बड़ी तेज तेज हवाएं चलती हैं, चलती हैं ना। अब अगर हवा चलेगी तो बाल भी मुंह पर आएंगे। तो यहाँ पर स्माइल थ्रू देयर हेयर का मतलब है कि जब फोटो खींची जा रही थी, दे ऑल वर स्टिल, उनके बाल उनके फेस पर आ रहे थे एंड दे वर स्माइलिंग। अब स्वीट फेस का मतलब क्या है यहाँ पर, ब्यूटीफुल, प्रिटी, सुंदर फेस, ठीक है। यहाँ पे टेरिबल का मतलब क्या है, टेरिबल का मतलब बुरा नहीं है, टेरिबल का मतलब है टू अ ग्रेट एक्सटेंट, यानी कि काफी हद तक। और ट्रांजिएंट मतलब है चेंजिंग, ट्रांजिएंट मतलब चेंजिंग। अब इसका मतलब क्या है, क्या बात हो रही है, ये मैं आपको बताऊंगी। मैम मेरे यूनिट टेस्ट में आया था इस लाइन से क्वेश्चन, हाँ आएगा ही, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पर बात क्या हो रही है पहले इसे समझते हैं। तो यहाँ पर ना सेकंड स्टैंजा में पोएट डिस्क्राइब कर रही है पोएटेस कि एक्चुअल में फोटो लिया कैसे गया है, ठीक है, how the photograph has been taken, ये यहाँ पर बच्चों एक्सप्लेन किया जा रहा है, ठीक है। तो बोल रही हैं कि पहली बात उनके जो मम्मी के अंकल थे ना, उन्होंने फोटो ली है।
ठीक है। एंड उन जो भी फोटो ले रहा है उन्होंने शायद बोला होगा लड़कियों को कि भाई रुक जाओ, स्टॉप एंड पोज करो, स्टिल खड़े हो जाओ ताकि अपन फोटो ले पाए। तो बोला गया है कि तीनों के ही बाल जो थे वो गीले थे। अब समुद्र में जाओगे बाल तो गीले होंगे, राइट। तो तीनों के ही जो बाल है वो गीले थे एंड तीनों ने अपने बाल खुले छोड़ रखे थे, है ना। अब यहाँ पर तो इन्होंने टोपियाँ पहनी है, बट यहाँ पर डिस्क्राइब क्या किया है कि इन्होंने अपने बाल क्या कर रखे थे, खुले छोड़ रखे थे। And they were smiling at the camera, camera को देखकर वो स्माइल कर रहे थे और हवा से उनके बाल उनके फेस पे आ रहे थे। पोएट की जो अटेंशन है वो अपनी मम्मी के चेहरे पे जाती है और वो अपनी मम्मी के चेहरे को स्वीट फेस बोलती है, यानी कि ब्यूटीफुल फेस बोलती है, ठीक है। बोला गया है कि ये Photograph बहुत पहले ली गई थी। अब ऑब्वियसली अगर मैं मेरी मम्मी की फोटो देखूंगी तो मेरी मम्मी की फोटो तो बहुत पहले ली गई होगी ना बचपन की, क्योंकि मैं, मैं तो ऑब्वियसली पैदा नहीं होंगी बचपन में उनके, राइट। तो वो भी यही बोल रही है कि Photograph मेरे पैदा होने से बहुत पहले की है। एंड पोएट क्या बोल रही है, उनकी फीट को टेरिबल ट्रांजिएंट बोल रही है। पेपर में स्कूल वाले ये क्वेश्चन दे देते हैं बहुत बार फाइनल एग्जाम में भी कि टेरिबली, टेरिबल ट्रांजिएंट क्यों बोला गया है फीट को, ठीक है। टेरिबल मतलब यहाँ पर है काफी हद तक और ट्रांजिएंट मतलब चेंजिंग, जो चीज काफी हद तक चेंज हो जाए। तो यहाँ पर उनकी फीट को टेरिबली ट्रांजिएंट बोला गया है क्योंकि देखो यहाँ पर ना एक कंपैरिजन है समुद्र का किनसे, उन तीन लड़कियों से। तो इनके जो पैर है ना उनको चेंजिंग बोला गया। जैसे इंसान बड़ा होता है उसके पैर बढ़ता जाता है ना, मतलब पैर बढ़ रहा है मतलब वो भी बड़ा हो रहा है, वो चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे फीट से क्या मतलब है, टेरिबली ट्रांजिएंट फीट से यहाँ पर क्या मतलब है, इंसान, कि इंसान चेंज होता रहता है काफी हद तक, बट जो सी है, जो समुद्र है, वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होता। तो ये एक तुलना की गई है, समझ में आया, ये एक तुलना की गई है, ठीक है, कि भाई they were so young and now they had grown older, कि तब ये जो तीन लड़कियां थी बहुत छोटी थी, बारह-बारह साल की थी, दस-बारह साल की थी, एंड अब ये बड़ी हो गई हैं। But on the other hand जो समुद्र है, जो सी है, जिन्हों जो तब भी वही था जब ये छोटी थी और आज भी वही है जब ये लोग बड़ी होकर इस दुनिया में भी नहीं है। तो अगर हम लाइन बाय लाइन बात करें तो यही लिखा है कि तीनों की तीनों लड़कियां बिल्कुल स्टिल खड़ी हुई थी, बिल्कुल कोई नहीं हिल रहा था, सारे पॉज, अ, पोज कर रहे थे, पॉज बोल रही हूँ, सारे पोज कर रहे थे एंड सारे स्माइल कर रहे थे। उनके जो बाल हैं वो खुल रखे थे एंड उनके फेस पे आ रहे थे हवा की वजह से। उनके जो अंकल हैं वो उनकी फोटो ले रहे थे, उनके पास कैमरा था। देन हमारी जो पोइटेस है उनकी नज़र अपनी मम्मी की फोटो पर, मतलब जो मम्मी है उन पे जाती है और वो अपनी मम्मी के फेस को बहुत ब्यूटीफुल खूबसूरत बोलती है। एंड वो बोलती है कि भाई मेरे पैदा होने से तो काफ़ी पहले की ये फ़ोटो है क्योंकि मेरी खुद की मम्मी इसमें बारह साल की है। और वो फिर बोल रही है कि ये जो समुद्र है ना वो तो बहुत कम चेंज हुआ है, चेंजलेस मतलब ये जो समुद्र है वो बहुत कम चेंज हुआ है पर यहाँ पे फीट मतलब जो मम्मियाँ हैं या जितने भी ह्यूमन बीइंग्स हैं, जो तीन लड़कियाँ वो वहाँ गई थी, वो काफी हद तक ट्रांजिएंट मतलब चेंज हो गई हैं। तो इन दोनों में एक तुलना, एक कंपैरिजन किया गया है। इज दिस क्लियर गाइज? अभी भी कोई डाउट है तो पूछ लो, वैसे मुझे नहीं लगता कि अब कोई डाउट होना चाहिए, बट स्टिल कोई डाउट है किसी को तो भाई पूछ लो। फिर हम आगे बढ़ते हैं स्टैंजा थ्री पे। जल्दी जल्दी बताओ बेटा, एनी डाउट्स, यस और नो? हाँ जी, किसी को कोई डाउट है भाई लोग? नो डाउट? ओके। अब देखो क्या लिखा है, some twenty thirty years later she would laugh at the snapshot. Snapshot मतलब क्या है यहाँ पे? पिक्चर, ठीक है, फोटो को बोला गया है। Okay, see Betty and Dolly, she would say, and look how they dressed us for the beach. The sea holiday was her past, mine is her laughter. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे क्वेश्चन आता है। Both ray with the laboured ease of loss. अब इन लाइन में क्या बात हो रही है ना, जरा अपन उसको समझ लेते हैं। मैम एक बार टेरिबली ट्रांजिएंट फीट का, बेटा देखो टेरिबल मतलब काफी हद तक, ट्रांजिएंट मतलब जो चेंज हो रहा है, जो काफी हद तक चेंज हो रहा है। कहने का मतलब है जो उसकी मम्मी थी वो काफी हद तक चेंज हो गई है। जब फोटो में थी तो बारह साल की थी और आज की डेट में उसकी मम्मी को मरे हुए ही बारह साल हो गए। तो कहने का मतलब है जो इंसान है वो तो बदलता है, छोटे से बड़ा होगा, बड़े से बुढ़ा होगा, फिर मरेगा। बट जो दूसरे हाथ पे समुद्र है वो बिल्कुल भी नहीं बदला, वो वैसा का वैसा ही है, है ना। इतने साल पहले भी वैसा ही था, आज भी वैसा ही है, आगे भी वैसा ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो तो यहाँ पर ये जो लाइन है ना, both ray with the laboured ease of loss, इसका क्या मतलब है कि वो डिसअपॉइंटमेंट जता रही है, है ना, डिसअपॉइंटेड है वो, बहुत दुखी है। और लेबर्ड मतलब यहाँ पे क्या है, बहुत एफर्ट लगा हो जिसमें, बहुत आपने एफर्ट मारा हो, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है एक बारी पहले वो देखते हैं, फिर हम लाइन बाय लाइन देखेंगे। सो, लिखा है कि बीस तीस साल बाद, ठीक है, यानी कि वो फोटोज के बाद की बात हो रही है। अब पहले उन्होंने क्या फेस दिखाया, पहले हमारी पोइटेस हमें लेकर गई अपने मम्मी के बचपन में, अब वो हमें कहाँ लेकर आ रही है, जब उसकी मम्मी जिंदा थी, जब उसकी मम्मी उसको खुद ये फोटो दिखाया करती थी, ठीक है। तो वो बोल रही है कि लमसम ये जब घटना हो गई, ये जब आ, आ, सी बीच बीच हॉलीडे वाली जब ये सब हो गया, घूम आई, उसके बीस तीस साल बाद जब इसकी मम्मी की शादी हो गई, जब हमारी पोइटेस पैदा हो गई, तो उसकी मम्मी क्या करती थी, ये फोटो देखकर हंसा करती थी, है ना, अपने बचपन को देख के हंसा करती थी। और वो पोइटेस को साथ में बिठाकर बताती थी कि देखो कैसे मेरे जो कजिन है बेटी और डॉली, ये उनके कजिन के नाम है, कि कैसे हमें यू नो हमारे पेरेंट्स ने तैयार किया था इस बीच हॉलीडे के लिए। एंड वो बोल रही है कि शायद उन्होंने ना पहले से ही प्लान कर लिया था कि इन्हें ना अच्छे से तैयार करेंगे और इन्हें ना बीच पे ले जाकर फोटो खींचेंगे। तो उसकी मम्मी ये उसको बता रही है, है ना, ये हमारी पोइट हमें बता रही है कि मेरी मम्मी ऐसे बताया करती थी मेरे को कि भाई कैसे हमारे पेरेंट्स ने हमें यहाँ पर तैयार किया था एंड उन्होंने शायद पहले ही ये डिसीजन बना लिया था कि हम इनकी फ़ोटो खींचेंगे, बिफोर हैंड मतलब पहले ही। उसके बाद जो पोइट है वो रिकॉल करती हैं, क्या पोइट हमें बताती हैं, पोइटेस हमें बताती हैं, शर्ली हमें बताती हैं कि जो मेरी मम्मी की जो फेवरेट मेमोरी है ना, अब इस पे क्वेश्चन आ जाता है, आपके स्कूल वाले इस पे क्वेश्चन दे देते हैं, ठीक है। तो वो बोलती है जो मेरी मम्मा की जो फेवरेट मेमोरी है ना वो है ये बीच हॉलीडे, और मेरी जो फेवरेट मेमोरी है ना वो है मेरी मम्मी का लाफ्टर, यानी कि मेरी मम्मी इसको बैठ के इसको देखकर हंसती थी, वो मेरा फेवरेट टाइम था। बट मेरी मम्मी का फेवरेट टाइम क्या था, जब वो छोटी थी और इस बीच हॉलीडे पे थी, ठीक है। तो यही लिखा है यहाँ पर कि मम्मी का फेवरेट मोमेंट क्या है पास्ट का, सी हॉलीडे, बट मेरा फेवरेट मोमेंट क्या है, मेरी मम्मा का लाफ्टर। तो आगे लिखा है दोनों ही वुमेन, चाहे उसकी मम्मी हो चाहे वो हो, दोनों ही औरतें क्या कर रही हैं, दोनों ही औरतें अपने पास्ट मेमोरीज के बारे में सोचती हैं जो उन्हें दोबारा नहीं मिल सकती। अब उसकी मम्मी का बचपन चला गया, क्या वो आ सकता है? बचपन एक ऐसी चीज़ है कि चला गया, क्या वो आएगा? अगर मैं चाहूँ कि मैं दोबारा से स्कूल जाने लगूँ तो हो सकता है? नहीं, राइट, नहीं हो सकता। शायद मेरी शक्ल देख के मुझे ले भी ले, बट फिर वो मांगेंगे सारे डॉक्यूमेंट्स, नहीं लेंगे मुझे, है ना, मतलब वो टाइम वापस नहीं आ सकता, ठीक है। सो यही लिखा है कि वो दोनों पास्ट मेमोरीज को याद कर रही हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, अब आप लोग ट्वेल्थ पास आउट कर लोगे तो ये सब भी एक मेमोरी बन जाएगा कि कैसे हमने टेंथ में पढ़ाई करी, कैसे हम इलेवेंथ में आए, फिर कैसे हम ट्वेल्थ में आ गए। तो ये सारी चीज़ें भी आपकी मेमोरी बन जाएंगी, राइट। और आप इसको दोबारा नहीं जी पाओगे, है ना, कि जी लोगे, नहीं जी पाओगे दोबारा, राइट। तो यही चीज़ बच्चों यहाँ पर बोली गई है कि उन्होंने बहुत एफर्ट मारा, they tried their best to adjust to what they lost, है ना, कि अब तो ये चीज़ खो गई है। कभी-कभी ये चीज़ एक्सेप्ट करना बहुत मुश्किल होता है। आप जब बड़े हो जाओगे ना तब आपको एंजाइटी होगी कभी कभार सोच के, अभी नहीं, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस साल की उम्र में। जैसे मुझे भी कभी इस, इस साल जब मेरा बर्थडे आया तो मेरे को बिल्कुल खुशी नहीं थी, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था अबे यार इतनी बड़ी, मतलब कैसे अब, मतलब क्या, अब तो बुढ़ापा आ जाएगा, अब तो ऐसे, मतलब जब आप आगे का सोचते हो आपको एंजाइटी होती है, राइट। तो वही चीज़ है कि उन्होंने अपना बेस्ट करा एडजस्ट करने के लिए to what they have lost. अब लाइन बाय लाइन समझते हैं।
लिखा है बीस तीस साल बाद शी मतलब यहाँ पर कौन है, उसकी मम्मी माधव। तो उसकी मम्मी हंसा करती थी उस पिक्चर को देखकर, और यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास में यानी कि उसकी मम्मी की बातों को ही एग्जैक्ट कोट कर रखा है, है ना। तो लिखा है कि देखो बेटी और डॉली, है ना, कैसे हमें ये लोग सजा कर लेकर गए थे। एंड हाउ दे, दे मतलब उनके पेरेंट्स, उसकी मम्मी बोल रही है देखो हमारे पेरेंट्स हमें कैसे ड्रेस करके लेकर गए थे बीच के लिए। फिर वो आगे बोल रही है सी हॉलीडे, हर पास्ट मतलब मेरी मम्मी का पास्ट था और मेरा पास्ट क्या था, मेरी मम्मी का लाफ्टर। तो दोनों ही बहुत डिसअपॉइंटेड हैं, दोनों ही दुखी हैं कि उन्होंने कुछ ना कुछ खोया है, और दोनों ही क्या कर रही है, एफर्ट मार रही हैं इस लॉस को ईज यानी थोड़ा नॉर्मल करने के लिए, जो भी उन्होंने खोया है उसको थोड़ा सा एडजस्ट करने के लिए दोनों ही एफर्ट मार रही हैं। क्लियर है गाइस? किसी को कोई डाउट है भाई इसमें तो पूछ लो, फिर हम लास्ट स्टैंजा पे चल रहे हैं। एनी डाउट्स? अगर किसी को इसके question answers वगैरह अभी तक नहीं मिले हैं तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे टेलीग्राम का लिंक है, ठीक है, और ज्वाइन करके आप लोग आ, सर्च कर सकते हो, टाइप करोगे फाइल्स में जाके फोटोग्राफ सामने दिख जाएंगे question answers, ठीक है। मोस्टली क्वेश्चंस आपके वहीं से बनेंगे। ओके, अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, now she is been dead nearly as many years as that girl lived. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बेटा हमारी पोम की, ठीक है। And of this circumstance, circumstance मतलब परिस्थिति, there is nothing to say at all, it's silence silences, दो बार लिखा है साइलेंस साइलेंसेस, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। अभी इसमें क्या बात हो रही है इसको जरा अपन समझ लेते हैं, ठीक है। देखो अब in the above lines poet क्या बोल रही है कि उनकी मम्मी को मरे हुए ना बारह साल हो गए हैं, सेम वही एज जो उनकी मम्मा की तब थी जब वो फोटो ली गई थी। तो इस फोटो में भी उनकी मम्मी जो है वो बारह साल की है। और आज पोएट बोल रही है, आज जब मैं आप सबको ये बात बता रही हूँ ना, तब भी मेरी मम्मी को मरे हुए बारह साल ही हो गए हैं, ठीक है। So whenever the poet thinks of her mother's death, तो वो बोल रही है जब भी मैं मेरी मम्मी की डेथ के बारे में सोचती हूँ तो मैं ना आपको बता नहीं सकती कि मैं कितना ज़्यादा दुखी हूँ, है ना, उसका क्या प्रभाव मेरे पे पड़ता है मैं आपको वो नहीं बता सकती। और यहाँ पे दो बार साइलेंस यूज किया गया है तो उसको ज़रूर से आप लोग समझ लेना कि death has silenced her mother. अब उसकी मम्मी चुप हो गई है, क्यों? क्योंकि वो इस दुनिया में नहीं है, डेथ की वजह से साइलेंस हो गया, बिल्कुल चुप्पी है घर में, बिल्कुल हर जगह शांति, उसकी मम्मा की आवाज़ नहीं है। और क्योंकि इस दर्द की वजह से हमारी पोइटिस भी साइलेंट हो गई है, स्पीचलेस हो गई है, उसके पास बोलने के लिए कुछ भी नहीं है।
ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप लाइन बाय लाइन देखो तो यही लिखा है कि she has been dead nearly as many years as that girl lived, यानी कि एज दैट गर्ल यहाँ पर कौन है, उनकी मम्मा, कि जितने साल वो फोटो वाली लड़की रही है, यानी कि बारह साल थी ना उम्र फोटो में, तो बिल्कुल बारह साल ही हो गए हैं आज मेरी मम्मी को भी गए हुए। एंड ये जो परिस्थिति है ना, ये जो सर्कमस्टेंस है, इसमें कुछ भी कहने के लिए नहीं है, कुछ और मेरे पास कहने के लिए नहीं है। इट्स साइलेंस, यहाँ पे साइलेंस क्या है, डेथ, कि भाई डेथ की वजह से अब उसकी मम्मा की आवाज़ आप नहीं सुन सकते, हर जगह शांति है। और इस डेथ की वजह से हमारी पोइट क्या हो गई है, स्पीचलेस हो गई है। दो बार साइलेंस लिखा। क्लियर? एनी डाउट्स? सो यहाँ पे हमारी जो पोम है वो खत्म होती है। एक बारी जल्दी से बोल दो अगर सबको ये क्लियर हुआ है तो। ऐसे मैंने बहुत आराम से एक एक लाइन, एक एक वर्ड, वर्ड का मीनिंग तुम लोगों को समझाया है। स्टिल कोई डाउट है किसी भी बच्चे को तो भाई प्लीज़ मुझसे पूछ लो, प्लीज़। हाँ यस, चेंजिंग कल्चरल ट्रेडिशन पे आपको नेक्स्ट वीक वीडियो मिल जाएगा। इस वीक थोड़ा सा डिफिकल्ट है मेरे लिए जो की वजह से, तो because history requires a lot of effort, but आपको चेंजिंग कल्चरल ट्रेडिशन पे मैं वीडियो दे दूंगी नेक्स्ट वीक फॉर श्योर, ठीक है। इस वीक थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है बिकॉज ऑफ जो। ऑल राइट, तो अब एक बारी बेटा हम लोग इसकी समरी देख लेते हैं, ठीक है। अगर ये आपको क्लियर है तो एक बारी इसकी हम लोग समरी को देख लेते हैं। तो ये जो पोम है ना, मैं दोबारा से एक बारी समराइज कर देती हूँ मैंने जो भी आप लोगों को बताया है, ठीक है। तो ये जो, अ, पोम है ये एक ट्रिब्यूट है। किसके लिए है ट्रिब्यूट? पोइट की मदर के लिए। तो हो क्या रहा है कि हमारी पोइट एक ओल्ड photograph को देख रही है, वो photograph उनकी मम्मी का है और उस photograph का फ्रेम कार्डबोर्ड का है। ये जो पिक्चर है इसमें तीन लड़कियां हैं, जिसमें जो बीच मिडिल वाली लड़की है वो सबसे बड़ी और सबसे लंबी है, और वो जो मिडिल वाली लड़की है वही हमारी पोइट की मम्मी है, ठीक है। अब उसकी मम्मी की उम्र बारह साल है। उसकी मम्मी के आसपास उसकी दो कजिन्स है, बेटी एंड डॉली, जिन्होंने उनका हाथ पकड़ रखा है और वो उनसे छोटी हैं। ये तीनों ही लड़कियां, एक सेकेंड होल्ड करना बच्चों, हेलो।
All right, thanks for waiting. So यहाँ पर बिसाइड हर, उनके दोनों साइड उनकी कजन्स हैं बेटी और डॉली, जिन्होंने उनका हाथ पकड़ रखा है और उनसे छोटी हैं, यंगर हैं। तो वो सब बीच पे गए हैं पैडलिंग के लिए। पैडलिंग मतलब ऐसे ही खेलने के लिए, शैलो वाटर में वॉक करने के लिए। उनके अंकल उनकी फ़ोटोग्राफ ले रहे हैं वहाँ पर। पोएट अपनी मम्मा के बहुत ही ब्यूटीफुल से फेस को नोटिस करती हैं एंड वो एक कंपैरिजन करती हैं सी में और उनकी जो मम्मी है उनमें। तो वो बोलती हैं कि जो सी है उन्होंने क्या करा, मेरी मम्मी के पैरों को टच किया। आती है ना लहरें, ऐसे पैरों को टच करके जाती है। और क्या बोला है, पैरों को टेरिबली ट्रांजिएंट, यानी कि काफ़ी हद तक जो चेंज होता रहता है, काफ़ी हद तक जो बदलता रहता है, ठीक है। तो टेरिबली ट्रांजिएंट इसको बोला गया है, which depicted that she changed over the years and the sea remained the same. तो टेरिबली ट्रांजिएंट से क्या पता चल रहा है कि भाई जो उनकी मम्मा है वो तो ओवर द ईयर्स चेंज हो गई, बट जो समुद्र है वो बिल्कुल सेम रहा, ठीक है। वो जो समुद्र है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। ओके, तो ये एक कंपैरिजन यहाँ पर किया गया है। अब फिर आगे बता रहे हैं कि आफ्टर ट्वेंटी थर्टी ईयर्स उनकी मम्मी उस फोटोग्राफ को देख के हंसती थी और वो हमारी पोएटिस को भी वो फोटो दिखाती थी कि देखो कैसे, अ, बेटी डॉली और मैं यू नो बीच पे गए थे, कैसे हमारे पेरेंट्स ने हमें तैयार किया था और हम इतने फ़नी लग रहे हैं, शायद इन्होंने ना पहले से ही सोच लिया था कि इनकी एक फ़ोटो खिंचवाएंगे, राइट। एंड बीच हॉलीडे उनकी मम्मी का फेवरेट पास्ट की मेमोरीज थी कि अगर उनसे पूछो कि आपकी पास्ट मेमोरी कौन सी है फेवरेट, तो वो बीच हॉलीडे बताती थी। एंड पोएट अपनी पास्ट मेमोरी बता रही कि मेरी फेवरेट पास्ट मेमोरी थी जब भी मैं मेरे मम्मी के साथ बैठ के हंसती थी, मेरी मम्मी की हंसी। तो दोनों ने ही कुछ ना कुछ पास्ट का खोया है एंड दोनों ही दोबारा वो मोमेंट नहीं जी सकते। उनकी मम्मी कभी बीच हॉलीडे पे दोबारा नहीं जा सकती बारह साल की बन के, और हमारी पोएट अब दोबारा अपनी मम्मी की हंसी नहीं सुन सकती because she is no more. तो अब वो जो स्वीट मोमेंट्स थे वो अब मेमोरीज बन चुके हैं, है ना। अगर आप आज का मोमेंट मिस कर रहे हो तो आप कल यही चीज़ मेमोरी के तौर पर याद करके रोओगे, right. So now the poet's mother has been dead. अब पोएट की मम्मा को मरे हुए बारह साल हो गए हैं, जो कि सेम नंबर है ऑफ हर एज जब वो फोटो ली गई थी। तो वो अपना दुख एक्सप्रेस नहीं कर सकती हैं, बोल रही हैं मैं अपनी मम्मा के एब्सेंस के जाने का दुख जो है उसे एक्सप्रेस, उसे बयां नहीं कर सकती।
Both free with the laboured ease of loss का मतलब बेटा अभी बताया तो था मैंने कि दोनों ने ही कुछ ना कुछ खोया है, दोनों ही डिसअपॉइंटेड हैं और दोनों ही बहुत एफर्ट मार रही हैं उस पेन में थोड़ा सा रिलीफ पाने के लिए, उस पेन में एडजस्ट होने के लिए। ठीक है, चलो तो अब हम इसकी पोएटिक डिवाइसेस देख लेते हैं। वैसे तो ये मैंने आपको कतई बहुत बार करा रखी है, बट स्टिल हमारी क्लास को एंड करते हुए हम लोग एक बार इसकी पोएटिक डिवाइस देख लेते हैं एंड देन हम लोग हमारी क्लास को एंड करेंगे। बट प्लीज़ उससे पहले आप लोग मुझे बता दो, इतना आप सभी को समझ में आ गया ना बेटा? बेटा ट्रांजिएंट मतलब चेंजिंग, अभी बताया था, उसमें लिखा भी हुआ है बच्चे, ट्रांजिएंट मतलब काफ़ी हद तक जो चेंज हो रहा है। ठीक है, चलो सो, सबसे पहले तो एलिट्रेशन यूज हुआ है। एलिट्रेशन क्या होता है ये हम सबको पता है कि जब भी एक लाइन में जो स्टार्टिंग का इनिशियल साउंड है, अगर वो बेटा बार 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 रिपीट हो रहा है तो वो मेरा एलिट्रेशन है, है ना। अगर मेरा स्टार्टिंग का साउंड बार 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 रिपीट हो रहा है बेटा तो वो क्या है, वो मेरा एलिट्रेशन है। ठीक है, अब आप देख सकते हो इन सब में, इन पांचों में एलिट्रेशन यूज हुआ है। स्टूड स्टिल में ये देखो स स का साउंड एस एस से शुरू हो रहा है, ठीक है। थ्रू देयर में थ थ T H T H, my mother में एम एम, टेरिबली ट्रांजिएंट में टी टी, साइलेंस साइलेंसेस में एस एस। तो एक ही लाइन में स्टार्टिंग का जब इनिशियली साउंड बार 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 सेम रिपीट होता है उसे हम एलिट्रेशन बोलते हैं। तो कॉन्सोनेंट साउंड अगर बार बार रिपीट कर रहा है टू और मोर कॉन्जिक्यूटिव वर्ड्स के गैप पे, दैट इज योर एलिट्रेशन। अगर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है फिगर ऑफ स्पीच में तो एक अलग से लेक्चर भी मैंने डाल रखा है फिगर ऑफ स्पीच के नाम से, जिसमें मैंने केवल पोएटिक डिवाइसेस ही समझाए, तो आप वो भी देख सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट है ऑक्सीमोरॉन। ऑक्सीमोरॉन क्या होता है? जब दो अपोजिट वर्ड हम एक साथ लगा देते हैं, है ना, यानी कि वो खुद को ही कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है, खुद के मीनिंग को ही। तो यहाँ पर क्या है, हमने दो अपोजिट वर्ड एक साथ लगा दिए। अब अगर आपको याद हो, अभी अभी हमने पढ़ा पोम में लेबर्ड ईज, पढ़ा कि नहीं? लेबर्ड ईज, लेबर्ड मतलब बहुत एफर्ट, है ना, और ईज मतलब आराम थोड़ा, राइट। तो ये दोनों अपोजिट वर्ड्स को इकट्ठे यूज किया गया है, इसलिए ये ऑक्सीमोरॉन है। अगर पेपर में आए कि भाई ये कौन सा पोएटिक डिवाइस है तो बता दीजिएगा खुल के कि ऑक्सीमोरॉन है। ठीक है, चलिए, तो that's it guys, I hope के ये क्लियर है। फिर भी किसी बच्चे को डाउट है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। हमारी क्लास एक दिन छोड़कर एक दिन लाइव होती है, यानी कि आज लाइव हुई है तो अब कल छोड़ के परसों फिर से लाइव होगी आठ बजे। हाँ बेटा, फिगर ऑफ स्पीच वाला लेक्चर आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा, आप आराम से प्लेलिस्ट खोल सकते हो। मैं आपको हर बार ही दिखाती हूँ, आज एक और बार दिखा देती हूँ, जिसको देखना है वो दो मिनट और रुक जाओ क्लास में। ठीक है, तो आपको ना हर एक लेक्चर जिसकी तलाश है वो आपको यहाँ पर प्लेलिस्ट में इजीली मिल जाएगा।
आप यूट्यूब पे जाएंगे, यूट्यूब पे तो आप होंगे ही क्योंकि आप क्लास देख रहे हो, तो यूट्यूब पे जाके आप मेरी क्लास में आओगे, जैसे कि ये मेरी क्लास चल रही है, साइड में जेठालाल बैठा है, तो ये जो क्लास है आप इस पे मोर पे क्लिक करोगे ना, ठीक है। यार इसमें क्यों नहीं है प्लेलिस्ट का लिंक? वैसे तो हर क्लास में होता है, कोई नहीं, मैं इसमें भी अपडेट कर दूंगी। बट अगर आप मेरी और कोई भी क्लास देखोगे ना, कोई भी क्लास, जैसे आप अगर चैनल पर जाओगे, ठीक है, इसमें मैं अभी अपडेट कर दूंगी दो मिनट में। आप लाइव पे जाओगे, अब इससे पहले हमारी एक class 11th की क्लास हुई थी ना, मैंने द एड्रेस आपको पढ़ाया था, आप इसके डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, ये telegram Instagram मिल जाएगा, व्हाट्सएप मिल जाएगा, और ये रहा आपका प्लेलिस्ट। तो आप जैसे ही इस पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे ये प्लेलिस्ट खुल जाएगा, तो सारी class 11th की वीडियो आपको एक ही जगह पर दिख जाएंगी, आपको पूरे आ, उसमें नहीं घूमना पड़ेगा, ठीक है, पूरे यूट्यूब चैनल पे आपको नहीं घूमना पड़ेगा। तो ये देखो, ये सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, और इसी में मैंने फिगर ऑफ स्पीच भी डाल रखा है। आप figure of speech Tanya ma'am करके भी सर्च करोगे तो भी आपको यूट्यूब पर दिखाई दे जाएगा मेरे चैनल का, ठीक है। तो ये सारी वीडियोस, सारी वीडियोस आपको class 11th की यहाँ पर दिख जाएंगी, ठीक है, क्लियर। ये पूरा राइटिंग सेक्शन एक ही वीडियो में है, काफ़ी बच्चे इसको अभी तक प्यार दे रहे हैं, तो आप इसको भी देख सकते हो अगर किसी को कोई डाउट है। काफ़ी सुंदर सुंदर कमेंट भी करे हैं बच्चों ने इस पर, ठीक है। So you can see that. तो मैं आप सभी से मिलूंगी अब परसों लाइव, ठीक है, और बाकी मैं छोटी छोटी वीडियोस डालती रहती हूँ तो वो आप लोग देख लेना। No I won't, I won't discontinue क्यों होगा बेटा, चलो। So thank you so much everyone, I will see you guys later. Please comment करके ज़रूर बताना कि आपको आज की क्लास कैसी लगी। Okay, your one comment will mean a lot to me. बाकी अगर स्टिल किसी को कोई डाउट रह गया हो तो आप मुझे कमेंट कर देना, I will clear it out. Thank you, bye bye, take care.